साथियों, आज आंवला के विषय में आपको कुछ जानकारी देंगे। आप जानते हैं कि आंवला ठंड के मौसम में खूब खाया जाता है। हरे रंग का ये फल स्वाद में खट्टा होता है। इसको लोग कई तरीके से खाते हैं, जैसे मुरब्बा, लड्डू, चटनी और कैंडी के रूप में। लेकिन साथियों, आपको जानकर ये आश्चर्य होगा कि कुछ स्थितियाँ ऐसी हैं जिसमें आंवले को बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। अगर आप इन स्थितियों में आंवले का सेवन करते हैं तो आपकी सेहत पर विपरीत असर पड़ सकता है, आपकी सेहत खराब हो सकती है। साथियों, पहला है कि सर्जरी से पहले अगर आपकी किसी तरह की सर्जरी होने वाली है तो इसका सेवन दो हफ्ते पहले से बंद कर देना चाहिए, नहीं तो इससे ब्लीडिंग का खतरा बढ़ जाता है। साथियों, दूसरा, अगर आप किडनी की बीमारी से पीड़ित हैं तो साथियों, ऐसी दशा में आंवले का सेवन आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसको खाने से शरीर में सोडियम की मात्रा बढ़ जाती है, जो किडनी की सेहत के लिए ठीक नहीं है। साथियों, इसके अलावा अगर आपको लो ब्लड शुगर है, अगर आप निम्न रक्त शर्करा से जूझ रहे हैं तो आप इसका सेवन ना करें, क्योंकि आंवले का सेवन करने से आपके शुगर पर बुरा असर पड़ता है। वहीं जो लोग ट्रीटमेंट में एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन करते हैं, साथियों, उन्हें भी इसके खाने से बचना चाहिए। साथियों, इन बातों का आप अवश्य ख्याल रखें यदि आप आंवले का सेवन करते हैं। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।